सबसे पहले आप सब मीडिया बंदूओं का बहुत बहुत धन्यवाद कि आप शार्ट नोटीस पे इतनी दूर यहाँ पे पहुंचे आज की जो प्रैसवारता है आपने देखा कि एक मढर होता है अफ्तार सिंग का उसके बाद परशासर जाता है और लैंड ग्रैबरों पे शिकनजा कसता है लेकिन क्या सिर्फ एक ही जम्मू में लैंड ग्रैबर है गोला शाह उसके पीछे या उसके जैसे जो लैंड ग्रैबर है वो भी किसी का जब मडर करवाएंगे जब किसी का मडर होगा तो उसके बाद परशासन जागेगा मैं आज लैंड ग्रैबरों की सुची आने वाले दिनों में नाम लेकर सबके बताओंगा लेकिन आज भी तीन-चार लैंड ग्रैबरों जो बड़े- मडारमेचय बारत-बॉशन तविभारमेचय और वो आज भी केई प्लार्ट सेल कर रहा है और बजालता में भी उसने नहीं छोड़ा वो बजालता में भी जेडिये की लैंड जो है वो सेल कर रहा है आने वाले दिनों में बहुत जल्द थीक साथ दिन के बाद मैं इसकी पूरी गाथा आपको सुनाओंगा क्योंकि अगर म वारत मुशन सीबी आई इंक्वाइडी हो वहां पे करोण और प्याज जेडिये ने इससे लेना है और केई गुना प्लार्ट वहां पे इसने सेल किये हुए है वह इसकी इंक्वाइडी हो सीबी आई की उसके बाद आपको एक कहानी सुनाने जा रहा हूं एक लेडी बचार मुझफरावाद की थी उससे सोला कनाल बंदू रख में खसरा नंबर 48 की जमीन अलाट होती है रूल है होती है रिफ्यूचन को बड़ी लीगल अलाट्मेंट हुई ये वाली लेकिन उसी का एल फार्म कुछ लैंड ग्रैबर और कुछ लैंड ग्रैबर और कुछ लोग जमीन जो है मुठी बढ़नाई में मुठी बढ़नाई में 48 कनाल जमीन खसरा नंबर 664 और 663 प्लस प्लोडा में 48 कनाल जमीन जो है वह लाट करवाली फार्म के ओपर दूसरी जमीन भी लाट होगी जब कि अल फाम के उपर एक ही जमीन ऐलाट होती है एक ही ताइम ऐलाट होती और Krishnah Banti को पता भी नहीं था दूसे तिसरा यहां पर भी इनकी भूक नहीं मिटी लैंटग्रेबरों की इसी Krishnah Banti के नाम के अलफाम के उपर एक और जमीन एक और जमीन तीस कनाल सोला मर्ले तीस कनाल सोला मर्ले मर्ले जमीन लाट होती है दिली दिली मेन रोड गंग्याल में दिली मेन रोड गंग्याल में सो अर्ब रुपे की प्रॉपटी जो है जो गोर्मेंट की इन्होंने खाली जो सो अर्ब रुपे आ इनका खाय है जब कि fci का order है इंतकाल बढ़नाई की जमीन के भी खारिज है और डिली जो में रोड गंग्याल की जमीन है उसके भी खारिज है उसके बाद भी उसके बाद भी आप मुझे बताईये उसके बाद भी बिजलेंस जो है वो चलान पेश नहीं कर रही आखिर vigilance के ओपर किसका pressure है शक्ति पाठक जी बड़ी उमीद है मुझे क्योंकि शक्ति पाठक जी जैसा इमांदार और honest officer मैंने नहीं देखा आपकी press conference के बाद एक दो दिन के अंदर अंदर मैं उनसे खुद मिलूंगा और पूरा चिठा बताऊंगा क्योंकि इसमें कोन से कोन से खस्रा नंबर के इंतकाल खारज हुए हैं आप भी सुनन लीजिए खस्रा नंबर, 781, 786 कनाल, 10 मल्र जमीन के एल QUर्मेट इंतकाल खारीज हुए है फिर खस्रा नंबर 817, खस्रा 422 खस्रा 826, खस्रा 1010 और यह त्यत्ती कनाल 16 मडले जो जमीन है इसको एपसी आई ने भी बोल दिया इसको गुशंवेम्न ने भी बोल दिया कि यह जो जमीन है ये कोई जमीन हमने लौट नहीं नहीं की उई तो यह आफ आप जगीन माने इसकी जिस्ट्री आफ कहांपर हुई इसकी इस पटवारी देकरवाई ओने करवाई वह महेश चंदर शर्मा कोन महेश चंदर शर्मा मेल पटवाड़ी था उस टाइम और दो पहले नाइपथ सील्दार यह रिटाइड हुआ है जाना कि बढ़े से तसील्दार और नाइप रिधा तो एक भी लैंड ग्रैबर नहीं छोड़ा जाए आने वाले दिनों में मैं एक एक लैंड ग्रैबर का नाम लेकर आपको बताऊंगा जिस तरह आज मैंने दो तिन लोगों के खसना नमर बताए तो इस तरह कृष्णा बंती के साथ भी दोखा हुआ सो और पृपे की जमीन गंग्याल में रोड पे शोरूम बने हुए हैं पेट्रोल पंप बने हुए हैं वो सारी की सारी जमीने जो हैं वो सरकार ने खारज कर दिये इनके इंतकाल FCI ने रिपोर्ट दे दी, बढ़नाई की जमीन में रिपोर्ट दे दी, तो उसके बाद भी ये जमीन सरकार बापिस क्यों नहीं ले री, इनसे पैसा क्यों नहीं ले री, क्यों गृपों के जो किरायदार लोग हैं, उनको प्लाट नहीं बंटे जाते, आपने पिंचने बंद कर दी, गृपों को प्लाट नहीं दिये, लेकिन सो सो और पुरफे है, जो सरकारों ने इनसे लेना है, वो सरकार इनसे पैसा नहीं ले री, इनकी जमीने खाली नहीं करवारी, वहीं पे मैं आपको बात करूँ, एक और खसरा नंबर है, वो आप जिकीन मानिये कि 35 साल, 35 साल कोर्ट में केस लड़ता है, एक आदमी, प्राइवेट जमीन के ओपर, गोवर्मेंट को कहता है, यो मेरी जमीन है, लेकिन गोवर्मेंट वो केस जीत जाती है, और आप जिकीन मानिये कि अभी भी, अभी भी, खसरा नंबर 19 छनी कमाला, प्राइवेट पार्टी केस हार जात जाती है, गोवर्मेंट केस जीत जाती है, उसमें अभी भी पांच कनाल जमीन जो है, वो खाली पड़ी होई है, लेकिन हमारे तस्हीलदार बहू, हमारे तस्हीलदार बहू और हमारे एंटी क्रॉप्शन वीरो के जो इन्वेस्टिगेट अफिसर है, उन्होंने 2021 में अप् बहू, तस्हीलदार बहू, और ये बहू का जितना भी रेवन्यू डिपार्टमेंट है, ये जनाब उसको आई तक दिमार्केशन नहीं दे रहे, और मैं बहू, बहू रेवन्यू डिपार्टमेंट को चतावनी देना चाहता हूँ, अगर MD बारत बूशन की किसी ने, किसी को एक्सपोज करूँगा, आने वाले दिनों में, इन लैंड ग्रैपरों की सूचिये, जितनी जितनी मेरे पास आती जा रही है, मैं सब कुछ बताता जाओंगा, और गोला शाह केला नहीं था, गोले शाह के साथ, इनका जो स्टाट अप था, इनको जो पीशे बैठा हुआ था, मजीद नाम का इंसान, आपने देखा होगा, सिद्रा में सारे रेस्टरेंट तोड़ दियेगे, सारे रेस्टरेंट खतम कर दियेगे, लेकिन एक रेस्टरेंट चल रहा है वहाँ पे, वो मजीद का रेस्टरेंट है, क्यों चल रहा है, उसने स्टे ले लिया, क्या बा कलब है उसमें वे इंवाल्ब था वबंदा तो उस इंसान के ओपर एक्षन क्यों नहीं और तो और फारुक अब्दुल्ला सहाब की कोठी जो खसरा नंबर छे चे में पड़ती है खसरा नंबर छे में अब अंदर होंगे ये लोग जेल में होंगे आप एक गोले शाह के पीछे तो पड़े हो उसको तो जैसे तैसे काफ़र कर लिया ये तो उसकी सपोर्ट करने वाले लोग उसके साथ पैसा खाने वाले लोग उसके साथ जमीने हरपने वाले लोग उनको भी अंदर किया जाए उनको भी पीयसे लगाया जाए उनको भी जेल में ठोका जाए और सरकार अपनी जमीने जो है इन सबसे बापीस ले धन्यवाद